मुझे उल्टी और पेट में दर्द हो रहा था। मेरे को तीन दिन हो गए आज।
दोस्तों, इस वक्त मैं azmi medical center ठोकर नंबर पाँच पर मौजूद हूँ। ये अबुल फजल शाहीन बाग के इलाके में ये मेडिकल सेंटर पड़ता है। आप फ्री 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 और ये यहाँ पर मोतियाबिंद की जो है यहाँ पर जो है ऑपरेशन भी फ्री में किया जा रहा है। आइए बातचीत करते हैं डॉक्टर से और किन चीज़ों का इलाज यहाँ पर फ्री हो रहा है, क्योंकि ज़रूरतमंद बहुत ज़्यादा है। बेरोज़गारी इतनी बढ़ गई है कि लोगों को सरवाइव करना बहुत मुश्किल हो रहा है, इलाज जो है करवाना बहुत मुश्किल हो रहा है। ऐसे में डॉक्टर जो आज़मी जो है यहाँ पर free medical camp उन लोगों के लिए आयोजित किया है। आइए जानने की कोशिश करते हैं। ये मेडिकल सेंटर का ये जो एंट्रेंस है और डॉक्टर साहब यहाँ मौजूद है, जो मेडिकल सेंटर के, azmi medical center के डायरेक्टर, इनसे बातचीत करते हैं कि डॉक्टर साहब आपको ये ख्याल पहले ये बताइए, बहुत बहुत मुबारकबाद आपको, क्योंकि आपने गरीबों के लिए सोचा, क्योंकि ऐसे में जो हालात जो चल रहे हैं, बेरोज़गारी इस कदर बढ़ गई है, महंगाई इस कदर बढ़ गई है, लोगों को सर्वाइव करना काफ़ी मुश्किल हो रहा है, ऐसे में बीमारी भी काफ़ी बढ़ गई है, तो लोग इलाज करा नहीं पा रहे, जो ज़रूरतमंद जो है रेड़ी पटरी वाले जो है अपना इलाज करवा नहीं पाते। ऐसे में आप फ्री जो मेडिकल सेंटर चला रहे हैं यहाँ पर, उन लोगों के लिए फ्री इलाज का आपने जो सोचा, तो ये ख्याल कैसे आया?
ये ख्याल तो हमें करीब करीब बारह पंद्रह साल पहले आया था। शुरू में तो मैंने इनके इमाम बुखारी के साथ में किया था, बट हमारा उनका मामला नहीं चल पाया। इस वजह से मैंने अपना इंडिपेंडेंट कर लिया। बारह साल से मैं अपना इंडिपेंडेंट कर रहा हूँ, जोगा भाई हमारा है। बट हमने देखा है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको खाने का नहीं है, जैसे शुगर की हो गई, बीपी की हो गई, इस तरह की मेडिकल, थायराइड की हो गई, या हार्ट की दवाइयाँ कुछ हो गई, मेडिकेशन उनको चाहिए चाहिए आप खाने का मिले या ना मिले, लेकिन दवाएँ चाहिए। तो हमने देखे बहुत से ऐसे पेशेंट जो कि ठीक ठाक चल रहे हैं, सुबह में हमसे मिले, शाम में देखा कि उनको ब्रेन हेमरेज हो गया। अब उनको कुछ नहीं, सिंपल सी दवाइयाँ देनी थी, बीपी की उनका कंट्रोल रहता था, दवा से प्रॉब्लम नहीं होती। बट ये सब हालात देखते हुए हमने कहा कि नहीं, अगर ऐसे किया जाए, ऊपर वाले ने अगर हमें इस लायक बनाए तो हम उस फैसिलिटी को प्रोवाइड करें।
मोतिया मोतियाबिंद का ऑपरेशन का जो फ्री इलाज का यहाँ पर आज जो प्रोग्राम रखा है, ऐसा प्रोग्राम आप आए दिन कराते हैं, कितने समय में कराते हैं, ये बताइए।
नहीं, मैं तो ये महीने डेढ़ महीने में करवाता रहता हूँ। ये चैरिटी सराफ आई हॉस्पिटल, उनके कोलेब्रेशन से मैंने करवाया है। हाँ, तो वहाँ से डॉक्टर साहब, उनकी टीम पूरी है, उन्होंने किया है। और यहाँ पे अभी पेशेंट को देख लेंगे, जब फिर डेट दे देंगे आपको, दो दिन तीन दिन के बाद कर फिर आपको वहाँ पे जाके ऑपरेट किया जाएगा।
लेकिन डॉक्टर साहब आइए चलते चलते बात करते हैं, किन किन चीज़ों की सुविधाएं यहाँ मौजूद है, किन किन चीज़ों का इलाज जो है आसानी से उन गरीब लोगों को जो है फराहम की जा सकती है, ये बताएं।
यहाँ पे मल्टीपल है, जैसे आपका गायनिक हो गया, गायनी हो गया, फिजिशियन हो गए, डेंटल हो गया, इन जनरल में हो गया, जो आर्थोपेडिक्स हो गया, सभी तरह की फैसिलिटी यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है।
गायनी डॉक्टर यहाँ मौजूद है, इनसे बातचीत करते हैं।
जनरल फिजिशियन, गायनिकोलॉजी, पीडीएस, ये सारे के सारे ऑर्थोपेडिक्स, ये सब, यहाँ तक कि कार्डियोलॉजिस्ट भी आते हैं हमारे यहाँ ऑन कॉल। बहुत अच्छा सेंटर है हमारे क्लिनिक पर परसेंट ट्वेंटी परसेंट पर दवाइयाँ दी जाती हैं और हर तरह का आप देखिए हमारा सेंटर बहुत अच्छी तरीक़े से बना हुआ और स्टाफ भी है हमारे यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा। हमारे यहाँ डॉक्टर भी अवेलेबल है, हर टाइम अवेलेबल रहता है हमारे यहाँ डॉक्टर।
आप गायनी डॉक्टर भी है, यहाँ पर जो है डिलीवरी का भी
हाँ, डिलीवरी है, एमटीपी है, ये सीज़र है, ये सब हमारे यहाँ होते हैं।
गायनी डॉक्टर थी जिनसे बातचीत हो रही थी। यहाँ पर नॉर्मल डिलीवरी और सर्जरी भी जो है यहाँ पर कराई जाएगी कम से कम रेट में, यानी कि काफ़ी डिस्काउंट मिलेगा। देख सकते हैं डेंटिस्ट भी मौजूद है, इनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। आज़मी मेडिकल सेंटर ने यहाँ पर फ्री में जो है लोगों के, गरीबों के लिए जो एक बहुत ही अच्छा प्रोग्राम रखा है फ्री में इलाज कराने का, क्या कहना चाहेंगे?
जी सर, ये तो बहुत पेशेंट्स के लिए बहुत ही अच्छी बात है, फ्री में रखा है, क्योंकि लोग आजकल हम जैसे डेंटल के हैं तो वो अवेयर नहीं होते, इस वजह से वो आएंगे, अवेयरनेस भी बढ़ेगी उनके अंदर और वो अपने ट्रीटमेंट को लेके आगे मोटिवेट भी होंगे और अपना इलाज भी करवाएंगे। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो पैसे की वजह से नहीं भी आ सकते, तो सर उनके लिए फ्री है, वो अफोर्ड कर सकते हैं, आराम से आगे अपना ट्रीटमेंट भी करा सकते हैं।
आप एक डेंटिस्ट है और जो यहाँ पर डेंटल में किन किन चीज़ों का इलाज होता है, जैसे कि होता है बहुत से नसों का भी होता है और आरसीटी भी होता है, तो सब कुछ यहाँ पर मौजूद है?
जी जी, यहाँ पे हम आरसीटी भी करते हैं, root canal treatment, restorative filling भी करते हैं, जैसे कैविटी है जिनको वो भी करते हैं, दांतों की सफाइयाँ करते हैं, स्केलिंग वगैरह जिनकी पायरिया हो जाती है उनकी भी करते हैं। फिर जिनका दांत नहीं है अगर उनको लगवाना है, हम आरपीडी फिक्स्ड भी लगाते हैं यहाँ पे, और अल्ट्रासोनिका मशीन के द्वारा इनकी स्केलिंग करते हैं, दांतों की सफाई करते हैं।
या दांतों से रिलेटेड पूरा इलाज यहाँ पर किया जाएगा?
जी बिल्कुल, सब कुछ।
डॉक्टरों से मैंने बात कर ली है, डेंटिस्ट से भी बात हुई है, गायनी डॉक्टर थे उनसे भी बात कर ली है, उन्होंने भी काफ़ी बताया, डेंटिस्ट ने बताया कि पूरा दांतों से रिलेटेड सारा इलाज किया जाएगा यहाँ पर। तो ये सर्वाइव करना कैसे आपके लिए आसानी हो रहा है, किस तरह से कर पा रहे हैं आप ये बताइए?
नहीं, एक्चुअल में देखिए सर, कोई भी किसी भी लाइन में आप चले जाओ, मेडिकल में जितने भी हैं मैक्सिमम प्रॉफिट बहुत ज़्यादा होती है। हमारा ये सिस्टम है कि नॉमिनल नॉमिनल चार्ज लिया जाए, क्योंकि टोटली फ्री तो नहीं किया जा सकता कि सरकार अगर हो तो समझ में आ रही बात सरकार कर सकती है, बट हम जैसे लोग तो नहीं कर पाएंगे ना। नॉमिनल चार्जेस होते हैं और जो नीडी हैं, जिनको लगता है कि हाँ वाकई बेचारे ज़रूरतमंद है, तो उनको अपना फ्री ऑफ कॉस्ट हम करवा देते हैं, कोई प्रॉब्लम। जी जी।
लेकिन कंसेशन काफ़ी ज़्यादा मिलता है, जो नीडी है उनके लिए तो फ्री है ही, लेकिन जो लोग जो है आएंगे, कोई भी आएगा तो इस बाहर से जहाँ इलाज कराते हैं जो काफ़ी महंगा इलाज होता है लोगों के लिए, तो यहाँ पर आकर के थोड़ी सी राहत मिलती है और थोड़ा सा जो है आसानी हो जाता है उन लोगों के लिए इलाज करवाना। तो डॉक्टर साहब ये बताइए और किन चीज़ों का सेटअप आपने सोचा है, क्या प्लान है आपका? जिस तरीके से ओटी है, ओटी में ओटी का भी आपने सुन, सुनने में आएगा, आपने यहाँ इंतजाम कर रखा है, यहाँ ऑपरेशन भी अब किया जाएगा। जिस तरह अभी गायनी डॉक्टर से बात हो रही थी, नॉर्मल डिलीवरी तो हो रही है, इन्होंने बताया कि सर्जरी भी यहाँ होगी, तो इन बातों, इन चीज़ों के बारे में बताएं।
नहीं, एक्चुअली में यहाँ पे हमारी पूरी प्लानिंग है। अभी तक ये सिस्टम ये रहता था कि जैसे मेरा जोगाबाई में मेन ब्रांच वहाँ पे है, करीब बारह पंद्रह साल से, ये तो चार पाँच महीना हुआ इसको रन शुरू किया हमने।
अभी इससे पहले जो भी कुछ सर्जरी वगैरह होती, कुछ हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जिससे हमने टाई अप करवा के हम वहाँ पे करवाते थे। अब जैसे नॉर्मल है तो हमारा जो पैकेज है आठ से दस हज़ार रुपये में नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है। सिजेरियन है तो बीस से पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास में हमारे ज़रिए हो जाता है। वही आप डायरेक्ट जाओगे <clears throat> न सिजेरियन का चालीस से पचास लगेगा, बट हमारे ज़रिए कंसेशन मिल जाता है। और यहाँ पे इन जनरल जैसे ओपीडी में है या कुछ ड्रिप वगैरह लगानी पड़ी, मैक्सिमम कंसेशन कर दिया जाता है। इन्वेस्टिगेशन पे आपका स्पेशली जैसे MRI ले लीजिए, MRI पाँच से छः हज़ार रुपये में होती है, हमारे ज़रिए ढाई हज़ार रुपये में हो जाएगी। ऐसे जितने भी इन्वेस्टिगेशन सब पे फिफ्टी सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट हम यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहे हैं।
तो देखिए यहाँ पर आई सेंटर जहाँ पर मोतियाबिंद का फ्री इलाज कराया जा रहा है आज, और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर डॉक्टर्स यहाँ पर चेकअप के लिए मौजूद है और लोग इलाज करा रहे हैं। आइए डॉक्टर से बातचीत करने की कोशिश करते हैं। जी, क्या कहना चाहेंगी आप, बताइए।
तो यहाँ पर हम हॉस्पिटल से आए कैंप लगाने के लिए। तो यहाँ पर हम नॉर्मल लोगों का चेकअप करते हैं, देन कैटरेक्ट का ऑपरेशन, जिनका कैटरेक्ट होता है उनके लिए उन्हें हम हॉस्पिटल रेफ़र करते हैं। वहाँ पर कैटरेक्ट का ऑपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। अगर वो और बढ़िया करवाना चाहते हैं तब हम पेड सर्जरी का बोलते हैं, वरना फ्री ऑफ कॉस्ट होता है।
ना, अभी तक जो सुबह से ये कैंप लगाया गया है, अभी तक कैटरेक्ट सर्जरी का कितने पेशेंट आ चुके हैं?
हमारे दस से बारह पेशेंट आ चुके हैं। हाँ जी, उन्हें हमने रेफ़र कर दिया है हॉस्पिटल के लिए।
हॉस्पिटल के रेफर कर दिया।
हाँ जी।
जानने की कोशिश करते हैं कि उनको क्या प्रॉब्लम हुआ था जो यहाँ पर आज़मी मेडिकल सेंटर आई है और इलाज से मुतमईन है या नहीं, ये भी बात करते हैं। जी, यहाँ पर आपको क्या परेशानी है?
जी मेरे बदन में दर्द है।
बदन में दर्द है।
जी।
और क्या परेशानी है?
और ये दर्द दर्द की वजह से परेशान हूँ मैं और
जी, तो यहाँ पर आने के बाद परेशानी में कमी आई?
जी।
जी, आराम मिला?
हाँ। जी आराम मिला।
यहाँ भी पेशेंट जो है लेटी हुई है, इनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। क्या परेशानी है आपको?
मुझे उल्टी और पेट में दर्द हो रहा था।
पेट में दर्द होता है। तो यहाँ पर azmi medical center में कब से एडमिट है आप?
मेरे को तीन दिन हो गए हैं आज।
तीन दिन हो गए।
जी।
तो पहले से आराम लग रहा है आपको?
जी, काफ़ी आराम है पहले से।
काफ़ी आराम है।
जी।
तो यहाँ के इलाज से आप काफ़ी मुतमईन हैं?
जी।
तो देख सकते हैं यहाँ azmi medical center में ये पेशेंट है जो तीन दिन से एडमिट है और काफ़ी आराम बता रही है कि यहाँ पर आने से हुआ है इनको। ये देखिए ठोकर नंबर पाँच अबुल फजल है ये, और ठोकर नंबर पाँच से ठीक कोने पे अग्रवाल स्वीट्स देख सकते हैं आप, और अग्रवाल स्वीट्स से ठीक दो चार कदम चलने पर आप देख सकते हैं एम्बुलेंस है वहाँ पर, और वहीं पर जो है लेफ़्ट हैंड में azmi medical center है, जहाँ पर ये free medical camp का आयोजित किया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं, और फ्री इलाज गरीबों के लिए यहाँ किया जाता है। ये देख सकते हैं ये चैम्बर इनका, ये क्लिनिक है। तो एड्रेस ये है ठोकर नंबर पाँच पर आप जैसे नीचे को आएंगे कोने पे अग्रवाल स्वीट्स है, और नीचे दो चार कदम चलने पर ये azmi medical center आपको दिख जाएगा। ये एंट्रेंस है, रजिस्ट्रेशन करवाने का ये विंडो है, रजिस्ट्रेशन यहाँ करवाएं, उसके बाद दवाइयाँ यहाँ से मिलेगी आपको। फैसिलिटी देखिए क्या क्या है।
अंदर को चलते हैं। यहाँ पर गायनी डॉक्टर देख सकते हैं बैठी हैं और थोड़ा सा आगे चलते ही ये डेंटिस्ट दांतों का इलाज किया जा रहा है। और ये देख सकते हैं बेड यहाँ पर, यहाँ देख सकते हैं डॉक्टर साहब बैठे हैं जो डायरेक्टर है इस azmi medical center का। और आगे चलते हैं, आगे और भी बेड है, देख सकते हैं इधर भी बेड है और इधर भी बेड है। और यहाँ पर आंखों का इलाज किया जा रहा है।